Hello friend, welcome back to our channel explainer angel. Friends, आज मैं इस ड्रामे के पार्ट वन का एक्सप्लेनेशन करने वाली हूँ, जिसमें हम देखेंगे एक ऐसे लड़की को जिसको उसके फादर ने घर से निकाल दिया था क्योंकि उन्होंने न्यू शादी कर ली थी, जिसके बाद उस लड़की को हर जगह की ठोकरें खानी पड़ी। लेकिन अब वो लड़की रिच बनकर सबसे बदला लेना चाहती है। अब आगे क्या होगा ये सारी चीजें आपको वीडियो में पता चलेंगी, इसलिए आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। तो चलते हैं एक्सप्लेनेशन की तरफ। तब तक आप चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि आपको ऐसी शानदार कहानियां टाइम से मिलती रहें। कहानी शुरू होते ही हमें एक पार्टी को दिखाया जाता है जिसमें कुछ सेलिब्रिटी को बुलाया गया था, जिनको तीन ग्रुप में बांटा गया होता है। तभी हमारी नजर पड़ती है लारा पर, जो कि अपने हुस्न और अदाओं के जलवे बिखेरते हुए पूरे महफिल में आग लगाए होती हैं और अपने ब्यूटी का यूज करके जिया के बॉयफ्रेंड को भी अपना बनाकर जिया का ब्रेकअप भी करा चुकी होती हैं, जिसका टशन अब भी जिया के दिल में बना हुआ है। वो अपने बदले की भावना दिल में लिए आज शिप क्रूज की होस्ट की जगह संभाली होती है, लेकिन इस बात से लारा मैडम अनजान होती हैं। अब लारा की नजर जब जिया पर पड़ती है तब वो टोन करते हुए कहती है कि पिछले पाँच साल पुराने दिन अब भी उसे याद तो होंगे या फिर वो भूल गई, थप्पड़ तो याद ही होगा। यह सुनते ही सिया को उस पर गुस्सा आ जाता है। वो लारा को भरी महफिल में स्लैप कर देती है, जिस पर लारा उस पर चीखने लगती है। तभी कहानी फ्लैशबैक में जाती है, जहां पर जिया के घर लारा आई होती है। क्योंकि वो जिया की फ्रेंड थी, इसलिए जिया उस पर बिंदास भरोसा किए होती है। लेकिन हर दिन की तरह आज का दिन नहीं होता। जिया देखती है कि लारा उसके बॉयफ्रेंड के साथ इंटीमेट हो रही है। ये देखकर जिया का कदम थम जाता है। अब तभी लारा उसके बॉयफ्रेंड के साथ रूम से बाहर आते हुए कहती है कि वो अपने बॉयफ्रेंड को उसे उधार दे दे। हालांकि ये बात टोन करते हुए उसने कही थी, क्योंकि जिया जब अपने बॉयफ्रेंड से उसके धोखे की बात कहती है तब जिया का बॉयफ्रेंड उसको पहचानने से भी इनकार कर देता है। बात यहीं पर नहीं रुकती। लारा ने एक मोटे से आदमी यांग को बुलाकर जिया का रेप भी करा दिया और ये सब जिया का बॉयफ्रेंड हंसते हुए देख रहा था और उसकी वीडियो भी बना रहा था। तब जिया के पास कुछ नहीं होता, वो मामूली सी एक असिस्टेंट होती है, इसलिए उसके साथ ऐसा सलूक हो रहे थे। और लारा उस वक्त बड़ी सेलिब्रिटी होती है, जिसके कारण उसके जलवे हर तरफ बिखरे हुए थे। लेकिन ये पाँच साल पहले की बात थी। अब तो जिया के आगे सब कुछ फीका है। उसके पास दौलत है, शोहरत है, सब कुछ बेइंतहा हो चुका है। ये बात अब जब लारा को पता चलती है तो वो जिया से कहती है कि इन पाँच सालों में किसके साथ शब यानी कि रात को गुजारा है, जो दिन दूनी रात चौगनी कर गई। उसकी इन बेतुकी बातों पर जिया लारा को एक स्लैप लगा देती है। तभी जिया का बॉडीगार्ड भी आ जाता है जो कि जिया का सपोर्ट करता है और लारा को यहाँ से भगा देता है, क्योंकि फाइट की शुरुआत होने लगी थी और खेल यहीं खत्म नहीं होता। जिया ने आज वही मोटे अजीब से आदमी यांग को स्पेशल लारा का रेप करने के लिए बुलाया होता है, जिस बात से लारा अनजान होती है। वो जैसे ही रूम में जाती है यांग उसे दबोच लेता है। ये देखकर लारा यांग को रोकती है, लेकिन यांग कहता है कि वो बुरे काम करके मजा भी लेता है और बाद में पैसों से अय्याशी भी करता है। इस तरह वो किसी का भी सगा नहीं है। कल उसने उससे पैसे लेकर जिया का रेप किया था और आज जिया ने जब पैसे दिए तब वो लारा का रेप करने लगा। ये कहकर उस पर भूखे भेड़िए की तरह झपट पड़ता है। इधर जिया स्टेज पर सबको बता रही होती है कि आज के प्रोग्राम में वो होस्ट है, जिसको सुनने के बाद यहाँ पर आए लोगों की आंखें फटी रह जाती हैं। आज उसका वो बॉयफ्रेंड भी आया होता है जो कि लारा के खूबसूरती और पैसों के लालच में जिया से ब्रेकअप कर चुका होता है। वो भी जिया की ये अमीरी देखकर शौक हो जाता है। खैर प्रोग्राम शुरू होता है। तभी जिया को मिस्टर शू नजर आते हैं जो कि जिया के स्टेप सिस्टर के मंगेतर होते हैं, लेकिन उससे पहले जिया के बचपन का वो अच्छा दोस्त भी होता है। जब बचपन में मिस्टर शू अकेले बैठे रो रहे थे तब किसी और ने नहीं, जिया ने उन्हें चुप कराया था और तभी से इन दोनों की अच्छी दोस्ती हो गई थी। लेकिन गुजरे कई सालों में जिया गायब रही है, जिस बात की शिकायत आज मिस्टर शू जिया से कर रहे होते हैं। इन लोगों की लंबी बातें होने लगती हैं। इस बीच यांग भी यहाँ पर आ जाता है। लारा को साइड में पटकते हुए जिया से पैसे मांगने लगता है, जिस पर जिया हंसते हुए अपने कई सारे बॉडीगार्ड को बुला लेती हैं और यांग को किडनैप भी करा लेती हैं और कहती हैं कि मेरे कहर यानी कि रिवेंज से अब कोई भी नहीं बचेगा। जब मैं भोली थी तब लोगों ने मुझसे खेला और अब मैं लोगों से खेलूंगी, उनके गुनाहों का उन्हें फल दूंगी। ये कहकर उसे अपनी नजरों से दूर जाने के लिए कहती है। यांग रोते चीखते बेबस सा यहाँ से जाने लगता है, जिसे देखकर शु कहता है कि अब तुम पहले वाली जिया नहीं रही हो। शु के इस बात पर जिया को हंसी आने लगती है। उसकी इस हंसी को जिया की बहन देख लेती है और वो समझ जाती है कि उसकी बहन उसके मंगेतर पर डोरे डाल रही है, इसलिए वो अपने मंगेतर को यहाँ से लेकर चली जाती है और कहने लगती है कि एंगेजमेंट को पाँच साल हो गए हैं, फिर वो क्यों शादी में लेट कर रहा है, जिस पर मिस्टर शू इग्नोर करते हैं। तभी हमें पता चलता है कि मिस्टर शू मिस ली से तो शादी करना चाहते ही नहीं थे, लेकिन उनके फादर के फोर्स करने की वजह से मिस्टर शू ने ली से एंगेजमेंट कर ली, लेकिन शादी अब भी वो उससे करना नहीं चाहते। उसकी इस खामोशी को देखकर मिस ली को शक हो जाता है कि जिया के साथ इसका जरूर कोई कनेक्शन है, इसलिए वो जिया पर गुस्सा कर रही होती है, क्योंकि लारा ने भी ली को जिया और उसके फियांस की करीबियों के बारे में बताया होता है। यहाँ तक कि उसने एक पिक भी दिखाया होता है जिसमें जिया मिस्टर सू के साथ किस करते हुए नजर आई थी। हालांकि ये सब एक एक्सीडेंट था या फिर हम इसे कोइंसिडेंट का नाम भी दे सकते हैं। ऐसे मोमेंट की फोटो कैप्चर कर वो ली को दिखा देती है। यही वजह है कि ली अब हंड्रेड परसेंट श्योर हो गई थी कि जिया उसके होने वाले हस्बैंड को उसे छीनने के प्लान बना रही है। हालांकि ली की माँ अपनी बेटी को मना कर रही होती है कि वो जिया पर ऐसे गुस्सा नहीं करे। जिया के जाने के बाद वो उसे समझाने लगती हैं और तभी कहानी फ्लैशबैक में जाती है, जहां पर हमें पता चलता है कि ली की माँ जिया के माँ के पास रोती बिलखती आई हुई थी। तब जिया की माँ ने उन्हें अपने घर में जगह दी थी, लेकिन माँ को उनके हस्बैंड अक्सर ही मारा करते थे। आज तो मार कर उनको घर से ही भगा दिए। अब यहाँ आकर वो जिया की माँ और जिया के फादर के बीच में इतना प्यार देखकर तरसने लगती हैं, क्योंकि जिया के फादर अपने हाथों से जिया की माँ को फ्रूट खिला रहे थे। ये चीज ली की माँ देखकर तरसने लगती हैं और अपने बुरे हस्बैंड को याद करने लगती हैं। वो ली के फादर को तरसती हुई निगाह से देख रही थी और तभी कहानी प्रेजेंट में आती है। खैर जिया जब मिस्टर सू से बात कर रही थी तब ये बात हमें बताई गई थी कि जिया और उसकी माँ को उसके फादर ने घर से भगा दिया था, जिस वजह से उसकी माँ की मौत भी हो गई थी। इस वजह से जिया पाँच सालों तक अपने घर से दूर रही थी। यही वजह थी कि मिस्टर शू के तलाशने के बाद भी जिया उन्हें मिल नहीं सकी थी। मिस्टर शू जिया को बताए थे कि उसके जाने के बाद उसके फादर ने उसको बहुत तलाशा, जिस पर जिया कहती है कि उसको ऐसे बुरे फादर की जरूरत नहीं है जो कि उसकी माँ को घर से भगा दिए थे। अब जिया यहाँ पर सिर्फ बदला लेने के लिए आई है, वरना बीते कई सालों में जिया ने यहाँ पर कदम भी नहीं रखा। खैर अगली सुबह सारे ही लोग यानी कि ली और उसका फियांसो और ली की माँ मिलकर ब्रेकफास्ट कर रहे होते हैं। तभी यहाँ पर जिया भी आ जाती है। हम देखते हैं ली अपनी बहन जिया को खाने के टेबल पर देखकर काफी जल जाती है, इसलिए वो उस पर टोन करने लगती है। ये बात वहाँ पर बैठे शू को भी काफी बुरी लगती है। शू की नाराजगी को देखकर ली की माँ अपनी बेटी को मना करती हैं कि वो अपनी बड़ी बहन से इस तरह बात ना करे। अब यहाँ का ये हंगामा देख जिया को बहुत बुरा लगता है। जिया खाना छोड़कर यहाँ से जाने लगती है। अब उसको जाता हुआ देखकर शू भी उठने लगता है, लेकिन ली की माँ उसको रोक लेती है, जिसके वजह से शू को रुकना पड़ता है, लेकिन वो जिया के लिए बहुत ही परेशान हो रहा था। तभी ली की माँ का फोन बजता है, जिसको वो सबके सामने रिसीव नहीं करना चाहती थी, इसलिए वो दोनों बच्चों को यहाँ पर बिठा कर घर से बाहर जाती हैं, जहाँ पर ली के फादर आए होते हैं, क्योंकि वो हर मंथ पैसे लेने के लिए आया करते थे। ली की माँ पैसे देकर उन्हें जल्दी भेजने की कोशिश करती हैं, लेकिन वो अपने बेटी ली के बारे में पूछने लगते हैं कि वो कैसी है, जिस पर ली की माँ को कहना पड़ता है कि उनकी बेटी ली अब ठीक है और उसके लिए वो परेशान नहीं हुआ करें। ये कहकर उन्हें जल्दी से भेज देती है, क्योंकि ये काम ली की माँ सबसे छिपकर कर रही होती है। वैसे ली के फादर जाते जाते ये कह जाते हैं कि उन्होंने इसी पैसे के लिए तो इतना बड़ा सब्र किया है कि जीते जी अपनी बीबी किसी और के हवाले कर दिया है, तो पैसा लेना तो उनका हक ही है। ये बड़बड़ाते हुए यहाँ से चले जाते हैं। इधर घर का सीन हमें दिखाया जाता है, जहाँ पर ली अपने फियांसे सू को नशे की दवा देती है। उसके बाद उसके साथ इंटीमेट होने की कोशिश करती है, लेकिन जो इनकार कर देता है और लड़खड़ाते कदम से जिया के रूम में पहुंच जाता है। अब ली अपनी प्यास को बुझाने के लिए लारा के बॉयफ्रेंड के पास जाती है, जहां पर दोनों ही मजे करते हैं। वैसे लारा का बॉयफ्रेंड बड़े ही काम का था, वो ली के हर रुके हुए काम को अक्सर कर दिया करता था, इसीलिए ली के उससे काफी गहरी दोस्ती हो गई थी। उधर नशे में होने की वजह से शू भी जिया के साथ फिजिकल हो जाता है। इस तरह दोनों बहनों की रातें काफी रंगीन रहती हैं। सुबह उठकर जिया जब देखती है कि वो तो शू के साथ सोई है, तब वो घबरा जाती है, लेकिन शू को इस बात से कोई भी एतराज नहीं होता। ये देखते हुए जिया शू के पास से चली जाती है, क्योंकि उसे एक प्रोजेक्ट के सिलसिले में काम करना होता है। दूसरी तरफ ये बात जब लारा को पता चलती है कि उसके बॉयफ्रेंड के साथ ली मजे कर रही है, तब दोनों में धुआंधार फाइट होने लगती है। यहाँ तक कि ली लारा को पानी में डुबा डुबा कर मारती है। इस तरह लारा बेचारे की इन दोनों बहनों ने काफी अच्छी धुलाई कर रखी थी, फिर भी लारा मुंह उठाकर जाने क्यों लड़ने के लिए चली आती है। अब अगले दिन अवार्ड के लिए सारे ही स्टार को बुलाया जाता है, जहां पर शू और जिया भी आए होती हैं और मैडम लारा भी आई होती हैं। अभी तक उनकी नजर जिया पर नहीं पड़ी होती है, वो सिर्फ शू को देखकर अदाएं दिखाने लगती हैं, जिससे कि वो उसकी तरफ अट्रैक्ट हो जाए, लेकिन ऐसा नहीं होता, क्योंकि तभी लारा को जिया नजर आ जाती है। ये देखकर लारा अगेन उसके पास जाती है और कहने लगती है कि उसके नाम तो कोई भी अवार्ड नहीं है, तो क्या उसने फेक न्यूज देकर उसे यहाँ पर बुलाया था। ये बात कहकर जिया को मारने लगती है, जिस झगड़े में जिया पूल में गिर पड़ती है। यहाँ तक कि लारा ने नाइफ से उस पर अटैक भी किया था। तब शू जिया को पानी में गिरा हुआ देखता है, तब उसकी जान ही निकल जाती है। वो फौरन ही जिया को बचाता है और लारा को तमीज सिखाने लगता है। खैर, बाहर आने के बाद जिया का फर्स्ट एड होता है और सभी लोग लारा को भला बुरा कह रहे होते हैं। अब इस पार्टी से सारे ही लोग जाने लगते हैं और जिया डायरेक्टर को लारा की ये सारी बातें बताकर इस प्रोजेक्ट से बाहर कर देती है। जाते जाते वो लारा से मिलती है, जिस पर लारा कहती है कि वो उसे इतनी नफरत क्यों कर रही है, उसके जीने का कोई रास्ता तो छोड़ देती। उसके इस बात पर जिया लारा को पास की बातें याद कराने लगती है। जब जिया की माँ मर रही थी तब जिया ने रोते हुए लारा से कहा था कि एक दिन की वो उसे लीव दे दे, लेकिन लारा ने उसे एक भी लीव देने से इनकार कर दिया और जिया की माँ मर गई। वो अपनी माँ के आखिरी वक्त में भी उनके साथ न रह सकी, इसकी वजह सिर्फ लारा थी। प्रेजेंट में आते हुए जिया कहती है कि जब जिया पर उसने रहम नहीं किया तो आज जिया लारा पर रहम क्यों करे। हाँ, इतना जरूर रहम किया है कि उसको सलाखों के पीछे नहीं भेजा, वरना कल की हरकत से तो लारा को जेल ही हो जाती। तभी बाकी लोग यहाँ पर आ जाते हैं और लारा को बाहर निकाल देते हैं। अब जिया रोते हुए अपनी माँ के ग्रेव पर जाती है, जिसके पीछे सो भी जाता है। वहाँ पर जिया रोते हुए अपनी माँ से माफी मांगने लगती है और कहती है कि वो उन्हें माफ कर दे, वो उनके मरने के वक्त उनके साथ नहीं थी, लेकिन आज उसने कसूरवार को सजा दिला दी है। ये कहकर वो रोने लगती है। फिर कहती है कि माँ, मैं तुम्हारे बिना तन्हा हो गई हूँ, इस दुनिया में कोई नहीं है हमारा। तभी सो बोल पड़ता है कि वो उसके साथ है और जब तक वो जिंदा है तब तक वो अपनी लाइफ उसी के नाम कर रखा है और पूरी जिंदगी वो उसके साथ बिताना चाहता है। ये सुनते ही जिया शू के गले लग जाती है। अब इन लोग घर आते हैं और नेक्स्ट डे हमें दिखाया जाता है इनकी कंपनी में लारा की जगह अब यान यान एक्ट्रेस को बुला लिया गया था। सारे ही लोग मिलकर खुशियां मना रहे होते हैं, लेकिन ये खुशी ज्यादा देर की नहीं होती क्योंकि जरा देर बाद ही शू को अटैक पड़ने लगता है, क्योंकि उनकी आने वाली फिल्म के स्क्रिप्ट लीक जो हो गई थी। ये काम किसने किया था ये भी शू को नहीं पता था। इस तरह शू अब बर्बाद होने वाला था, इसलिए वो जिया पर ही सारे ब्लेम करने लगता है। अब जिया को जब ये बात पता लगती है तो वो परेशान हो जाती है कि स्क्रिप्ट लीक आखिर किसने किया। वो काफी पता लगाने की कोशिश करती है, लेकिन हर जगह से मायूसी ही उसके हाथ लगती है। जिसके बाद वो शू से कहती है कि अपनी टीम में कोई ऐसा है कि जिसने स्क्रिप्ट को लीक किया है, लेकिन शू का अब सारा शक जिया पर ही जा रहा था, क्योंकि अब तक उसने देखा था कि जिया अपने फायदे और टशन में जाने कितनों को बर्बाद की थी, तो शायद उसकी बर्बादी के लिस्ट में शू का भी नाम शामिल हो, इसलिए वो जिया को मुबारकबाद कहता है और कहता है कि तुम जश्न मनाओगी और मैं शोक मनाऊंगा। ये कहकर उसके पास से चला जाता है। इधर ये बात मिस ली को जब पता लगती है, जो कि टैंक के साथ मजे कर रही होती हैं, तो वो सोचने लगती है कि अगर शू फेल हो गया तब उसके फादर उसे अब्रॉड भेज देंगे, जिस वजह से वो हमेशा के लिए उससे दूर हो जाएगी। और ली ऐसा नहीं चाहती थी, इसलिए वो शू के पास आती है और कहती है कि वो उसके साथ बाहर घूमना चाहती है, लेकिन शू इस बात के लिए इनकार कर देता है और कहता है कि उसके साथ घूमने का क्या फायदा, वो फिर से कोई नशीली दवा खिलाकर उसका यूज करेगी। साथ ही ये भी कहता है कि वो उसके नए बॉयफ्रेंड टैंक से अनजान नहीं है, ली कितने नाइट उसके साथ स्पेंड कर चुकी है, ये सारी बातें उसे अच्छे से पता है, इसलिए ली को किसी एक का ही हो जाना चाहिए, हर तरफ वो नजरें ना ही डालें तो बेहतर है। जिस पर ली शर्मिंदा होती है और शू बड़े ही बेरुखी से उसे जाने के लिए कहता है। शू की ये बातें सुनकर ली चिढ़ जाती है और कहती है अच्छा हुआ कि तुम्हारी स्क्रिप्ट लीक हो गई। उसकी ये बात सुनकर शू उसे देखने लगता है और
देखते हैं शू को अब जिया पर शक हो जाता है कि उसी की वजह से उसकी स्क्रिप्ट लीक हुई है, इसलिए वो जिया से नाराज रहता है। जिया को उसकी ये नाराजगी बर्दाश्त नहीं होती, इसलिए वो सच्चाई का पता लगाने में लग जाती है। तब बहुत इन्वेस्टिगेट करने के बाद ये पता चलता है कि उसकी स्क्रिप्ट को लीक करने का काम ली के बॉयफ्रेंड ने किया है, क्योंकि वो जिया और शू दोनों से ही नफरत करता था। वजह ये थी कि वो शू की कंपनी में काम करना चाहता था, लेकिन शू ने उसे रिजेक्ट कर दिया था, इसीलिए उसने ये काम किया था जिससे कि जिया को फंसाया जा सके। ये सुनते ही जिया उसे किडनैप कर लेती है और उसकी पिटाई करके सारी सच्चाई का पता लगा लेती है। फिर ये सारी बात शू को बता देती है, जिसे सुनकर शू शॉक हो जाता है कि ली ने इतना बड़ा कांड कर दिया, वो भी अपने ही फियांस के लिए। ये बात उसे बहुत ही दुख देती है, इसलिए वो जिया से कह देता है कि इस बात की सजा ली को जरूर मिलेगी, मैं उसे शादी कैंसिल कर दूंगा क्योंकि उसने खुद ही ये चांस हमको दिया है। जिया उसकी ये बात सुनकर काफी खुश होती है और शू फौरन ही अपने घर जाता है। अपने फादर के सामने ही ली से सारे ही रिश्ते तोड़ देता है। हालांकि शू के फादर इस चीज के खिलाफ होते हैं, वो शू को भगाने लगते हैं और ली है कि शू की बात को बर्दाश्त नहीं कर पाती और कहती है कि उसने जिया के कहने पर शादी को कैंसिल किया है, इसलिए जिया पर वो नाइफ से अटैक कर देती है। ये देखकर शू फौरन ही जिया को हॉस्पिटल लेकर जाता है, जहां पर शू को पता चलता है कि जिया प्रेग्नेंट है। तब उसे वो रात याद आती है जब वो जिया के साथ इंटीमेट हुआ था। अब इस बच्चे से शू को लगाव हो जाता है और जिया के साथ वो पूरी जिंदगी ही बिताना चाहता है। ये बात जब ली को पता लगती है तब वो और ही परेशान हो जाती है। तभी ली की माँ उसके पास आती हैं और कहती हैं कि उसे ऐसी हरकत नहीं करनी चाहिए थी, मारना तो वो भी चाहती हैं और इस घर में सभी मेंबर को एक दिन मार भी डालेंगी, लेकिन सबसे हाइड रह के, क्योंकि आगे उन्हें भी इस घर और कंपनी पर कब्जा जो करना है। लेकिन अब ली की हरकत की वजह से उसका ये प्लान फेल हो गया, इसलिए वो ली को एक थप्पड़ भी मार देती हैं, ये कहकर कि आगे से एकदम उसे साइलेंट रहना है। लेकिन ली उनकी एक भी बात को नहीं सुनती और चीखने और चिल्लाने लगती है और ली की माँ हॉस्पिटल में ही जिया को मारने का प्लान बनाने लगती हैं। नर्स को पैसे देकर कहती हैं कि वो जिया की जान ले ले। तभी ये बात शू के साथ कई सारे डॉक्टरों को भी पता लग जाती है, जिस वजह से जिया की जान बच जाती है। लेकिन अब शू और जिया को ये शक हो जाता है कि यह सारा ही गेम ली की माँ कर रही है, इसलिए वो लोग ली की माँ पर काफी नजर रखने लगे थे। जिसके बाद इन लोगों ने देखा कि ली की माँ अपने हस्बैंड को पैसे देने के लिए गई हैं, लेकिन इस बीच वो अपने हस्बैंड पर बहुत ही गुस्सा कर रही होती हैं, कह रही होती हैं कि इस तरह उसे पैसे का लालची नहीं होना चाहिए, किस हक से वो उससे पैसे मांगता है। उसकी ये बात सुनकर ली के फादर ली की माँ को मारने लगते हैं और कहते हैं कि वो किसी का भी नहीं है, उसकी दुनिया में मनी से ज्यादा इम्पोर्टेंट कोई चीज नहीं रखती है। ये कहकर उसे बहुत ज्यादा मारता है। न कि ली की माँ प्रेग्नेंट होती हैं, लेकिन उसे अपने बच्चे का भी दर्द नहीं होता। जबकि शू इस चीज को देखकर रोने लगता है कि वाइफ को हस्बैंड इस तरह क्यों ट्रीट करते हैं, उसकी तो जिया में जान बसती है। खैर ये सब देखकर जिया को वो सारी बातें बताता है, जिसके बाद ये लोग ली के फादर को 40 लाख देकर सारे राज पूछ लेते हैं, जो कि ली की माँ का सारा प्लान होता है वो सारा कुछ इन लोगों को बता देता है। साथ ही जिया ली के फादर को ली के माँ के पास ले जाती है, जहाँ पर जिया के फादर भी होती हैं। अब जिया ली के मदर की वो सारी बातें शो करती है जो कि वो सारे प्लान बताए होती हैं। हालांकि जिया के फादर इन सारी बातों से अनजान होते हैं और जिया के फादर को ये सारी बातें झूठी लग रही होती हैं, लेकिन बाद में वो श्योर हो जाते हैं कि उनकी बेटी सच कह रही है, वो सिर्फ लूटने के लिए ही यहाँ पर आई है। ये सारी बातों का पता अब लग जाता है। साथ ही ली के फादर कह देते हैं कि इसे मैंने भेजा था। ये सुनने के बाद सिया के फादर ली की माँ और ली के फादर दोनों को ही यहाँ से भगा देते हैं। हालांकि ली की माँ प्रेग्नेंट होती हैं, लेकिन ली के फादर उसे कोई भी सपोर्ट नहीं करते और न ही अपनी बेटी का साथ देते हैं। तभी सिया अपनी माँ की वो सारी बातें याद करती है जब ली की माँ ने जिया की माँ को हॉस्पिटल में डिवोर्स पेपर दिया था, तब वो बहुत ही रोई थी और ठीक होने के बाद अपनी बेटी को लेकर अलग स्टेट में चली गई थी। ली की माँ ने सिया की माँ के बीमार होने का बहुत ही फायदा उठाया था। जितने दिन वो घर में नहीं थी उतने दिन में उन्होंने सिया के फादर को प्यार में फंसाकर उनसे शादी कर ली और सिया की माँ को फेक डिवोर्स पेपर देकर घर से भगा दी। ये तड़प और दर्द आज भी सिया के अंदर मौजूद होती है, लेकिन अब सिया को सच्चाई का पता लग जाता है कि ली की माँ ने फेक डिवोर्स पेपर जिया की माँ को दिखाया था। हकीकत में तो जिया के फादर ने जिया की माँ को डिवोर्स दिया ही नहीं था और अपनी बीबी और बेटी को ना पाकर वो उसे बहुत ही तलाश किए थे।
तब ली की माँ ने बताया था कि वो कहीं पर चली गई हैं। अपने फादर की ये बात सुनने के बाद जिया अपने फादर को माफ कर देती है, वरना पहले तो वो अपने फादर से बहुत ही नफरत करने लगी थी। खैर अब जिया और उसके फादर एक दूसरे के साथ रहने लगे थे और शू को भी एक्सेप्ट कर लेते हैं। उधर ली के फादर फिर से ली की माँ को पैसे के लिए मारने लगते हैं, लेकिन पिछले ईयर्स की तरह अब ली की माँ उसकी पिटाई को बर्दाश्त नहीं करती, बल्कि उससे ही मार डालती हैं और खुद भी सुसाइड कर लेती हैं। इस बीच ली उन्हें बहुत ही मना करती है, लेकिन वो अपने उस पाप के साथ जीना ही नहीं चाहती थी। खैर अब उनके मरने के बाद ली पागल सी हो जाती है। उसके पास कुछ भी नहीं होता सिवाय उसके बॉयफ्रेंड के, जो कि उसको संभालने की कोशिश कर रहा होता है। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं जिया को न्यूज के जरिए यह बात पता चलती है कि ली की माँ ने अपने हस्बैंड को मार डाला और खुद भी सुसाइड कर लिया। ये न्यूज जिया को बहुत ज्यादा सुकून देती है। वो सोचकर खुश हो रही होती है कि उसे उसकी सजा मिल गई। अब नेक्स्ट डे जिया अपने फादर और शू के साथ अपनी माँ के ग्रेव पर जाती हैं, क्योंकि जिया के फादर मरने के बाद अपनी बीबी से माफी मांगना चाहते थे उन गलतियों की जो कि उन्होंने किया ही नहीं था। रोते हुए किनयान के ग्रेव पर बैठ जाते हैं। अपने प्यार के शुरू से लेकर आखिर तक सारी कहानी उस ग्रेव को बताने लगते हैं कि वो उससे पहले भी कितना प्यार करते थे और अब भी कितना प्यार करते हैं। इसी वक्त का फायदा उठाते हुए जिया और शू भी एक दूसरे से कितनी मोहब्बत करते हैं ये बात अपने फादर को बता देते हैं। जिया के फादर अपनी बेटी की मोहब्बत को एक्सेप्ट कर लेते हैं और शू को अपना दामाद मान लेते हैं। और शू भी अपने फादर इन लॉ के पास जाता है और उनसे कहता है कि वो उनकी बेटी को कभी दुख नहीं देगा, हमेशा ही उसे खुशी देगा। जितना कि वो अपनी बेटी को चाहते हैं वो भी उनकी बेटी को उतना ही चाहेगा। शू की ये बात सुनकर जिया के फादर उसको गले से लगा लेते हैं। तब जिया भी अपने फादर के गले लग जाती है और इसी खुशी के साथ इस कहानी का एंड हो जाता है। तो फ्रेंड्स, ये कहानी आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।